इस वीडियो में हम mizaj amaar के बारे में पढ़ने वाले हैं, यानी इसको हम बोल सकते हैं टेम्परामेंट ऑफ एजेस, यानी डिफरेंट डिफरेंट एजेस में क्या-क्या मिजाज होते हैं। इस, इस टॉपिक से रिलेटेड एक और वर्ड जो हमारे सामने आता है वो है असनान, और ये असनान का मतलब भी एजेस ही होता है। अब इंसान की मुख्तलिफ़ उम्रों का मिजाज हम इसमें देखने वाले हैं। इंसान की उम्र की दर्जात चार होती हैं। तो जो पहला है वो है सिन नुमू, दूसरा जो है वो सिन शबाब या फिर इसको सिन वुकूफ़ भी कहते हैं, जो थर्ड है वो है सिन कहूलत, और फोर्थ जो है वो है सिन शैखूखत। अगर इन सब के मिजाज हम देखें तो फर्स्ट वाला हार रतब है, दूसरा हार याबिस, तीसरा बारिद याबिस, और जो चौथा है वो बारिद रतब है। अगर एजेस के बारे में देखें कि किस एज तक ये रहते हैं तो सिन नुमू जो है 25 तक, 25 की एज तक, सिन शबाब या फिर जिसको हम सिन वुकूफ़ कह रहे थे ये 25 से 45 तक, और सिन कहूलत जो है 45 से 65 तक, और जो सिन शैखूखत है वो 65 से आगे तक की एज होती है। अब इस एज में थोड़ा सा डिफरेंस है, अलग-अलग बुक में है ना थोड़ा सा अलग दिया हुआ होता है। तो एक और उसूल तिब के हिसाब से तो ये एज आप याद कर सकते हैं, लेकिन नॉलेज के लिए आप एक और, एक और एज का जो डिफरेंस है वो आप देख सकते हैं। जैसे सिन नमू का 0 से 30 दिया हुआ है, और 30 टू 40 भी कहीं किसी बुक में दिया हुआ है, और 40 टू 60 जो है सिन कहूलत का दिया हुआ है, और 60 से आगे जो है सिन शैखूखत का दिया हुआ है। अब हम इसको देख सकते हैं कि जो सिन नमू है इसको हम ग्रोइंग एज बोलते हैं, और जो सिन शबाब है उसको हम एडल्टहुड बोलते हैं। सिमिलरली जो सिन कहूलत होता है इसको एज ऑफ डिक्लाइन बोलते हैं। जैसा नाम से पता लग रहा है कि धीरे धीरे जो ताकत है वो कम होने लगती है। और जो सिन शैखूखत है इसको हम ओल्ड एज बोलते हैं, जैसा नाम से पता चल रहा है बुढ़ापे का जो टाइम होता है। अब इन चारों एजेस को हम एक एक करके देख लेते हैं। फर्स्ट जो है सिन नुमू, ये वो उम्र, उम्र है जिसमें आज़ा का नशोनुमा जारी रहता है, यानी ग्रोथ। इस उम्र में हमें ग्रोथ देखने को मिलेगा, यहाँ तक कि आज़ा अपनी पूरी जसामत को पहुँचता है, यानी मैक्सिमम साइज़ ले लेता है, मैक्सिमम ग्रोथ तक ये पहुँच जाता है। ये उम्र 25 साल तक रहती है। अब डिफरेंट बुक्स के हिसाब से जो उम्र है वो अलग-अलग होगी, लेकिन उसूल तिब के हिसाब से हम 25 साल लेके चल रहे हैं। ये सिन माइल ब हरारत व रतूबत होता है, और ये दोनों चीज़ें मिलकर नशोनुमा बदन करती हैं, यानी ग्रोथ करने में दोनों मदद करती हैं। तो इनका जो मिजाज होगा, टेम्परामेंट होगा, वो हार और रतब होगा। सेकंड जो है सिन शबाब या फिर सिन वकूफ़ भी जिसे कहते हैं, इस उम्र में आज़ा ना घटते हैं और ना बढ़ते हैं। ये उम्र 25 से 45 साल तक होती है। इस उम्र का मिजाज माइल ब हरारत व यबूसत, तो पहले हरारत और रतूबत था, अब हरारत और यबूसत इसकी जो मिजाज है वो हो जाएगा।
अब है सिन्न कुहूलत, इस उम्र में कुआ का इन्हितात ज़रूर होता है, यानी डिक्रीमेंट आने लगता है। अब जो हमारी पावर है उसमें डिक्रीज़ आने लगता है। ताकतें घटती हैं लेकिन काबिल लिहाज नहीं होती, यानी इतनी ज़्यादा नहीं घटती कि प्रॉब्लम हो, लेकिन धीरे धीरे घटने लगती हैं। ये उम्र 45 से 65 तक और इस ज़माने में मिजाज माइल व बरूदत यबूसत इसकी जो मिजाज होती है। अब सिन शैखूखत, इस उम्र में आज़ा और कुआ में इन्हितात नुमाया तौर पर महसूस होता है, यानी महसूस होने लगेगा, जो भी डिक्रीमेंट ताकत में हो रही है वो हमें पता लगने लगेगी। इसी वजह से इसे ओल्ड एज भी कहते हैं। इस उम्र का मिजाज मायल व बरूदत व रतूबत होता है, तो बारिद बारिद और रतब इसका मिजाज देखने को हमें मिलेगा। अब जो हमने ये चार एज पढ़ी हैं, सिन नुमू, सिन शबाब, सिन कुहुलत और सिन शैखूखत, इनमें से जो फर्स्ट वाली है यानी सिन नुमू, इसको और भी डिफरेंट स्टेजेस में बांटा गया है। ये उसूल तिब में नहीं दिया हुआ लेकिन डिफरेंट बुक्स में दिया हुआ है, तो हम एक बार इसको देख लेते हैं। इसको फर्दर जो डिवाइड किया जाता है वो है सिन तुफूलियत, सिन सबा, सिन तरारू, सिन रिहाक और सिन फ़तह। इसको आप अच्छे से याद कर सकते हैं।